India versus Afghanistan Dream eleven prediction. स्वागत है दोस्तों एक और नए वीडियो में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान के बीच होने वाले सेकंड टी ट्वेंटी मैच के ड्रीम इलेवन के प्रेडिक्शन बारे में। इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान के बीच जो टी ट्वेंटी मैच होने वाला है उसमें आ, किस तरह का आपको playing 11 तैयार करना है और वहाँ का वेदर रिपोर्ट क्या है और कौन से वेन्यू पे मैच हो रहा है, उस वेन्यू का वहाँ का रिपोर्ट क्या है, उस वेन्यू के वहाँ के रिकॉर्ड्स क्या हैं, पिछले पांच मैचों के रिकॉर्ड्स क्या हैं, वहाँ पे टॉस जीतने वाली टीम किस तरह का परफॉर्मेंस करती है और वहाँ पे क्या प्लेयरों का जो परफॉर्मेंस है वो किस तरह का रहता है और आपको जो dream 11 team बनानी है उसमें आपको किस तरह का चेंजेस करना है, कैप्टन वाइस कैप्टन किस तरह का बनाना है, ये सब आपको इस एक वीडियो में आप बताने वाला हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो आप तक आसानी से पहुंचते रहें। सबसे पहले हम यहाँ पे अपनी टीम को ओपन कर लेते हैं। जो भी मैच होने वाला है इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान के बीच में, उस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने का ऑप्शन आ जाएगा, आपको कॉन्टेस्ट एक ज्वाइन कर लेना है। कोई भी कॉन्टेस्ट आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपके में फ्री एंट्री दिख रही होगी आप फ्री एंट्री ज्वाइन कर सकते हैं, या आप जो भी आप लीग ज्वाइन करना चाहते हैं, जो भी कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना चाहते हैं, जितने का भी प्राइस पूल वाला होगा आप प्राइस पूल का ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट करके आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हम क्रिएट टीम पे क्लिक कर देते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे क्रिएट टीम पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे आपको जो पहला ऑप्शन आता है, हर वीडियो में आपको बताता हूँ कि सबसे पहले अगर आप ड्रीम इलेवन पर मैच लगाने के लिए जा रहे हैं तो आपको वहाँ का वेन्यू का जो रिकॉर्ड है वो पता होना चाहिए, कौन से पिच पर मैच होने जा रहा है उसका रिकॉर्ड आपको पता होना चाहिए और पिच किसके फेवर में है और पिच कैसा बिहेव कर रहा है वो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद ही आप ड्रीम इलेवन टीम बनाने के लिए आगे की तरफ बढ़िए। तो सबसे पहले जो मेन पॉइंट है कि हम यहाँ पे पता कर लेते हैं कि ड्रीम इलेवन में जो वहाँ पे मैच होने वाला है इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान का सेकंड टी ट्वेंटी का, उसका वहाँ का पिच रिपोर्ट क्या है, कौन से वेन्यू पे हो रहा है। तो उसके लिए आपको वहाँ पे गाइड के ऑप्शन पे जाना है, मैच स्टेट्स पे जाना है, डायरेक्ट हम आ जाएंगे पिच रिपोर्ट पे, आ, कितने मैच, कौन सी टीम इस ग्राउंड पे कितने मैचेस, दोनों टीमों में कौन सी टीम दोनों टीमों में कौन सी टीम कितने मैच लास्ट पांच मैचों में खेले हैं, जो उसमें से उनको कितने में जीत मिला है कितने में हार मिला है, इसका रिकॉर्ड भी हम यहाँ पे देखेंगे। इंडिया अफगानिस्तान की बात करें तो चार में इंडिया को और अफगानिस्तान को दो में ही जीत मिला है। तो इस तरह से इनके जो रिसेंट के जो मैचेस हैं वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं कि किस तरह का दोनों टीमों का परफॉर्मेंस है। प्लेयर मैच बाय मैच दोनों को किस कौन से मैच में किस टीम ने कितना रन बनाया था ये भी आपको यहाँ से पता चल जाएगा। व्यू रिसेंट मैचेस पे आप क्लिक करेंगे तो ये चीज़ें आपको यहाँ से दिख जाएंगी। अब बात कर लेते हैं टॉप पिक्स में, आपको अगर पता करना है तो यहाँ पे आप टॉप पिक्स पता कर सकते हैं। बॉलर्स में रवि बिश्नोई हैं, तिलक वर्मा है बैट्समैन में, अर्शदीप सिंह है, और अगर अफगानिस्तान की बात करें तो यहाँ पे नायब हैं, नबी हैं, अमरजाई हैं। यहीं पे आपको इनके ड्रीम टीम में परसेंटेज, इनको कितने परसेंट लोगों ने इनको सेलेक्ट किया है, ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये एक एक पॉइंट जो एक एक स्टेप्स मैं आपको बता रहा हूँ, मैच लगाते हो तो आपको इन सबको फॉलो करना है, उसके बाद ही आप प्लेयर सिलेक्शन में आपको आसानी होगा, बहुत ही ईजी हो जाएगा आपको प्लेयर को सिलेक्ट करने में। रन की बात करें तो लास्ट पाँच टी ट्वेंटी में रोहित शर्मा ने एक सौ बारह रन बनाए हैं, शुभमन गिल एक सौ दो रन बनाए हैं, तिलक वर्मा ने पचासी बनाए हैं। तो ये आपकी जो इंडियन की तरफ से जो आप बैट्समैन सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से आपको पूरा जो क्लियरिटी है वो आपको यहीं से शो कर जाएगा कि रिसेंट के जो पांच मैचेज हैं उसमें जो प्लेयर के परफॉर्मेंस है उसी के बेस पर हमें dream eleven team बनाना रहता है। तो यहाँ पे आपको साफ साफ क्लियर दिख रहा है कि रोहित शर्मा, शुभमन गिल और तिलक वर्मा ये आपके playing 11 का हिस्सा रहने वाले हैं ड्रीम इलेवन में। अफगानिस्तान की बात करें, यहाँ पे नबी ने उनतालीस, गुरबाज एक सौ दो और जादरान अस्सी। यहाँ से भी क्लियरिटी एक आपको दिखी कि अफगानिस्तान टीम से हमें कौन से प्लेयर सेलेक्ट करने हैं, क्योंकि बहुत बड़े प्लेयरों के जो नाम होते हैं उसके अकॉर्डिंग हमें नहीं जाना है, हमें प्लेयर के रिसेंट के पांच मैचों का परफॉर्मेंस देखना है, उसके पहले के परफॉर्मेंस देखना है, उसके अकॉर्डिंग हमें टीम सिलेक्शन करना है। इंडियन पिचों पर मैच हो रहा है, दोनों ही टीमों में जो बैट्समैन हैं वो आ, इंडियन पिचों को सूट करते हैं और जो स्पिनर्स होते हैं उनके ज़्यादा प्रेफर करते हैं और इंडिया की तरफ से। और हम बात कर लेते हैं अफगानिस्तान, तो वहाँ पे नैब और फजल फारूकी आपको दिखेंगे अफगानिस्तान की तरफ से, जिन्होंने छः छः विकेट हासिल किए हैं। तो अब हम स्पिनर की बात करें तो यहाँ पे रवि बिश्नोई ने आठ और मुजीब ने यहाँ पे सात विकेट लिए हैं। तो अगर आपके पास पिच जो है स्पिनर्स फ्रेंडली है, तो अगर पिच स्पिनर्स को सपोर्ट कर रहा है तो तो भी आपको पास जो तो भी मैंने यहाँ पे आपको ऑप्शन दे दिया है रवि बिश्नोई और मुजीब का। इन दोनों स्पिनर्स को, ये दोनों ही टॉप क्वालिटी के स्पिनर्स हैं और दोनों को ही इंडियन पिच सूट करते हैं, तो आप दोनों को ही सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर पेसर्स फ्रेंडली पिच है तो वहाँ पे भी आप चाहें तो रवि बिश्नोई या मुजीब में से किसी एक ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर जो ये मेरा जो सिलेक्शन है, मैं रवि बिश्नोई को प्रेफर करूँगा मुजीब के अगेंस्ट में। तो यहाँ पे आ, बात हो गई आ, प्लेयर बैट्समैनों की और बॉलर्स की बात हो गई। यहाँ पे अगर अगर यहाँ पे एवरेज पॉइंट और टोटल पॉइंट भी यहाँ पे आप देख सकते हैं दो, दोनों टीमों के प्लेयरों के टॉप जो पिक्स हैं। अगर आपको यहाँ पे फुल डिटेल चाहिए तो आप यहाँ पे रन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे व्यू कंप्लीट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको टोटल प्लेयर के अगर दो विराट कोहली का भी हम आपके पास ऑप्शन है, अगर विराट कोहली टीम में अवेलेबल हैं तो पहले मैच में अवेलेबल नहीं थे, लेकिन निन्यानवे परसेंट चांस है कि विराट कोहली सेकंड मैच में अवेलेबल रहेंगे। विराट कोहली ने दो सौ चौदह रन बनाए हैं, यहाँ पे जायसवाल ने एक सौ सैंतालीस रन बनाए हैं, और जिसमें कि जायसवाल का जो खेलने का चांसेस है बहुत कम है, तो जायसवाल को आप स्किप कर सकते हैं। शुभमन गिल का जो ऑप्शन एक सौ दो है और तिलक वर्मा है आपके पास।
अगर विराट कोहली खेलते हैं तो आप तिलक वर्मा को स्किप कर सकते हैं और आप तीन कॉम्बिनेशन विराट कोहली, रोहित शर्मा, रिंकू सिंह के साथ आप जा सकते हैं। पिछले मैच में रिंकू सिंह ने आपको ने पिछले मैच में रिंकू सिंह को आपने रिमूव किया था, तो यहाँ पे आप इनको सिलेक्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे अफगानिस्तान टीम की, तो यहाँ पे भी आपको ऑप्शंस दिख रहे होंगे, प्लेयर के परफॉर्मेंस दिख रहे होंगे, रन दिख रहे होंगे। विकेट की बात करें तो यहाँ पे भी आपको आवेश खान, कुलदीप यादव, ये लोग लास्ट मैचों में यहाँ पे अवेलेबल नहीं थे। अर्शदीप अवेलेबल थे, मुकेश अवेलेबल थे। जो टीम थी उसमें थोड़े से चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, विराट कोहली की एंट्री हो सकती है, तो इस तरह से थोड़े ही बहुत यहाँ पे चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो अब हम आगे यहाँ पे बात कर लेते हैं। यहाँ पे बैटिंग ऑर्डर भी आपको देखने को मिल सकता है कि कौन से प्लेयर किस नंबर बैटिंग करने आता है, ये भी यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। अब अपने मेन पॉइंट पे आ जाते हैं कि हमें वहाँ का वेन्यू का जो रिकॉर्ड है वो कैसे पता करें। तो वेन्यू जो है ये होलकर क्रिकेट स्टेडियम इंदौर में हो रहा है। और अगर हम बात करें तो ये पिच है बॉलिंग फ्रेंडली पिच है, यहाँ पे बॉलर्स को सपोर्ट करने वाला है, साथ ही साथ गुड फॉर पेसर्स है। तो जो आपको रिसेंट में हमने अभी जो आपको स्टेप्स बताए थे उसमें अगर आप देखेंगे तो आपके पास दो तीन बॉलर मैंने इंडिया से दिखाया था आपको, दो बॉलर मैंने आपको अफगानिस्तान से दिखाया था, तो वहाँ से आप इसको प्लेयर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर हम रिसेंट पाँच टी ट्वेंटी का एवरेज रन स्कोर बात करें तो एक सौ बत्तीस रन इस पिच पे एवरेज स्कोर है। तो यहाँ पे लो स्कोरिंग गेम हो सकता है, माइट भी जो चांसेस यहाँ पे पिच रिपोर्ट देखने के बाद बन रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको जो बारिश की कोई भी वहाँ पे चांस नहीं है संभावना, आपको वहाँ पे पूरा मैच देखने को मिलने वाला है। और हेड टू हेड की बात करें, टोटल चार मैच खेले गए हैं, इंडिया को तीन में, अफगानिस्तान को एक भी मैच जीतने में नहीं मिला है। तो यहाँ पे टोटल छप्पन विकेट मिले हैं, पेसर्स को इकतीस और स्पिनर्स को पच्चीस। आप स्पिनर्स में मैंने बताया था ना कि अगर पेसर्स को सपोर्ट कर रहा है तो मैं स्पिनर्स में भी एक स्पिनर्स के साथ जा सकता हूँ, चाहे वो रवि बिश्नोई हैं या मुजीब हैं। तो मैं ने बताया आपको मैं रवि बिश्नोई के साथ जा सकता हूँ। हालांकि यहाँ पे आप देखेंगे रिकॉर्ड में पच्चीस स्पिनर विकेट लिए हैं, तो मतलब यहाँ पे जो टर्न है वो मिलने वाला है स्पिनर्स को भी। ज़रूरी नहीं कि इस पूर, पूरा पूरी तरह से ये पेसर्स फ्रेंडली है। यहाँ पे जो स्पिनर्स को पच्चीस विकेट मिले हैं, सिर्फ छः विकेट का अंतर है। तो हम मुजीब और रवि बिश्नोई दोनों के साथ जा सकते हैं। तो चलिए हमें अपनी टीम कॉम्बिनेशन पे आ जाते हैं। तो अब बात कर लेते हैं टीम किस तरह बनाया है। हमारे पास विकेट कीपर का ऑप्शन है तो गुरबाज हैं, जितेश शर्मा है और यहाँ पे सैमसन है। सैमसन को छोड़ सकते हैं आप। यहाँ पे हमारा जो पहला जो सबसे ऑप्शन है गुरबाज का है। गुरबाज का जो बैटिंग पोजीशन है काफ़ी आगे है और जितेश शर्मा की हम बात करें तो बैटिंग पोजीशन पीछे आ, आ जाता है। और अगर विराट कोहली और रोहित शर्मा, शुभमन गिल, तिलक वर्मा, इनके बाद ही आपको जितेश शर्मा की बैटिंग दिखती है। रिंकू सिंह भी आ जाते हैं।
तो यहाँ से हम गुरबाज के साथ जाते हैं। गुरबाज का जो परफॉर्मेंस है वो भी अच्छा था। पहले मैच में उनचास पॉइंट अर्न किए थे इन्होंने और बैटिंग सत्ताईस पॉइंट था, अदर पॉइंट्स इनका बाईस था। इसके साथ ही इनके जो क्रेडिट पॉइंट है आप देख रहे होंगे वो भी सेम है, इक्वल मतलब सेम ही बना हुआ है, तो इसमें कोई चेंजेस नहीं देखने को मिल रहे हैं। तो प्लेयर का जो चांसेस हैं, ड्रीम इलेवन भी आपको हिंट देता है कि ये प्लेयर आपको अगले मैच में परफॉर्मेंस करने वाला है, इसमें कोई चेंजेस नहीं किया गया है। तो इसका मतलब है गुरबाज जो है इनके चांसेस हैं कि ये परफॉर्म कर सकते हैं। बैट्समैन की बात करें तो यहाँ पे रोहित शर्मा नो डाउट है, पिछले मैच में अनफॉर्चुनेटली ये रन आउट हो गए थे, तो वहाँ से थोड़े से सर्कमस्टांसेस बने थे कि रोहित शर्मा उस मैच में रन बना सकते थे, लेकिन जो रन आउट हुआ उससे उनको जाना पड़ा पवेलियन। तो लेकिन अभी इस मैचों में चांसेस हैं कि रोहित शर्मा हिट कर सकते हैं। आगे हम विराट कोहली की जो अवेलेबिलिटी है वो बताता हूँ कि ninety nine percent Virat Kohli second T twenty में अवेलेबल रहेंगे। आपको लाइन अप आउट होने के बाद ये चीज़ें सारी क्लियर हो जाएंगी, वहाँ से आप इनका ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। विराट कोहली को अगर नहीं अवेलेबल हैं तो उनको रिमूव करके इनकी जगह आप जितेश शर्मा या फिर रिंकू सिंह या फिर आप तिलक वर्मा को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो वहाँ पे मैंने रिकॉर्ड आपको दिखाया था बैट्समैन का, मैंने रोहित शर्मा, विराट कोहली, और हम यहाँ पे अगर अफगानिस्तान की बात करें तो यहाँ से जादरान को सिलेक्ट कर लेते हैं। तीन प्लेयर हमने यहाँ सेलेक्ट कर लिया, एक प्लेयर हमने गुरबाज को यहाँ से लिया, दो इसमें दो आपका इंडिया से, दो अफगानिस्तान से हो गया है। ऑलराउंडर की बात करें तो नबी हो गए हमारे पास, ओमरजाई हो गए अफगानिस्तान से, और शिवम दुबे इंडियन टीम से हो गए। अगर हम यहाँ पे एक बैट्समैन की और बात करें तो हम शुभमन गिल या रिंकू सिंह के साथ जा सकते हैं। यहाँ पे हम तिलक वर्मा का भी आप देखेंगे जो इनका पॉइंट है वो सेवन है, तो तिलक वर्मा के साथ भी आप जा सकते हैं। अब हमारे पास तीन ऑप्शन बचता है, यहाँ पे तीन ऑप्शन में आ, तीन बॉलर सेलेक्ट करने हैं। तो राशिद खान की अवेलेबिलिटी में भी थोड़ा डाउट है, माइट भी उनके भी चांसेस बन जाते हैं कि वो अवेलेबल रहेंगे, लेकिन थोड़ी सी इंजरी है, अगर इंजरी क्लियर होती है तो आप इनको लाइन अप आउट होने के बाद सिलेक्ट कर सकते हैं। बॉलर हमने यहाँ पे अर्शदीप सिंह, नवीनुल हक और रविन बिश्नोई को सिलेक्ट किया है। और यहाँ पे हम टीम दिखा देते हैं, यहाँ पे हम टीम दिखा देते हैं छः पाँच का जो रेशियो है। अगर हम यहाँ पे बॉलर की बात करें तो इंडियन टीम से हमें अर्शदीप, रवि बिश्नोई, शिवम दुबे और जो अफगानिस्तान टीम है वहाँ से नबी, अमरजाई और नबीन उल हक। हम यहाँ पे नबी को रिमूव करके इसमें राशिद खान को डाल सकते हैं या फिर हम यहाँ पे मुजीब को डाल सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो कैप्टन का जो पहला ऑप्शन है हमारे पास वो रोहित शर्मा के साथ है। वाइस कैप्टन की अगर हम बात करें तो पिछले मैच में हमने वाइस कैप्टन ओमरजाई को बनाया था, तो इसमें भी इनके चांसेस हैं ओमरजाई के, तो हम ओमरजाई के साथ जा सकते हैं वाइस कैप्टन में। बैट्समैन हमने रोहित शर्मा को और वाइस कैप्टन हमने ओमरजाई को बनाया है। यहाँ से आप चेंजेस करके इसको रवि बिश्नोई के साथ भी जा सकते हैं वाइस कैप्टन में, लेकिन अभी हम ओमरजाई और रोहित शर्मा के साथ जा रहे हैं। इसमें चेंजेस हो सकते हैं, अगर राशिद खान अवेलेबल रहे तो आप राशिद खान के साथ जा सकते हैं ओमरजाई के जगह पे। ओमरजाई के लिए इसलिए सेलेक्ट किया है कि ओमरजाई का जो परफॉर्मेंस आप देखेंगे सेवन पॉइंट फाइव क्रेडिट है और चौंसठ पॉइंट अर्न है किए थे इन्होंने और हंड्रेड परसेंट dream eleven में हिस्सेदारी थी। साथ ही साथ इन्होंने बैटिंग से पैंतीस और बॉलिंग से पच्चीस परसेंट अर्न किए। मतलब ये ऐसा प्लेयर है जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको पॉइंट दे सकता है, पॉइंट अर्न करा सकता है और आपको ड्रीम इलेवन में जिताने के जो चांसेस हैं वो बढ़ा सकता है। यहाँ पे आप उमरजाई की जगह शिवम दुबे को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप उमरजाई के साथ नहीं जाना चाहते हैं तो आपका जो दूसरा ऑप्शन मैं बताता हूँ कि आप शिवम दुबे के साथ जा सकते हैं। सुमन शिवम दुबे का जो रिसेंट का फॉर्म है वो काफ़ी अच्छा है। आ, लेकिन आपको यहाँ पे मैं बताता हूँ कि जब भी जैसे ही टॉस होता है उसके बाद जो आज का ये मैच होने वाला है इसमें काफ़ी चेंजेस दिखने दिखेंगे। माइट भी यहाँ पे विराट कोहली अवेलेबल रह सकते हैं, राशिद खान रह सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे आपको जायसवाल को भी खेलते हुए दिख सकते हैं। तो आपको लाइनअप आउट होने का इंतज़ार करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे जो भी टीम मैंने बनाया है उसमें आप थोड़े बहुत चेंजेस कर सकते हैं। जैसे कि आपको कैप्टन वाइस कैप्टन में मैंने ऑप्शन दिया उमर जाई, राशिद खान और वाइस कैप्टन में आ, आपको शिवम दुबे का ऑप्शन दिया। यहाँ पे आप नवीन उल हक की जगह आप यहाँ पे आ, मुजीब को सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन पेसर्स को फ्रेंड फ्रेंडली पिच है तो आप नवीन के साथ जा सकते हैं। तो कैप्टन में आप रोहित शर्मा हो गए, गुरबाज आपके पास ऑप्शन है, आपके पास विराट कोहली अगर अवेलेबल रहते हैं तो विराट कोहली की भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन आपको वेट करना है लाइनअप आउट होने का। लाइनअप आउट होने के बाद आपको जो क्लियर जो पिक्चर है वो आपको शो हो जाएगी कि कौन सा प्लेयर खेल रहा है, कौन सा प्लेयर नहीं खेल रहा है।